अध्यादेश जिस पर ये बात कर रहे हैं वो केंद्र सरकार का अध्यादेश है और कांग्रेस उसका कैसे विरोध कर सकती है, क्योंकि कांग्रेस पहले से ये स्टैंड लेकर चलती रही है कि Delhi को स्टेटहुड नहीं देंगे। विपक्षी एकता बनेगी नहीं, पहली बात हो ही नहीं सकती। सब विरोधाभासी लोग उसमें आपस में बैठे हैं और मतलब की यारी करना चाह रहे हैं जो कि होगा नहीं। Kejriwal ने कांग्रेस के साथ पहले 2013-14 में क्या किया था सबको ध्यान है, हमको आपको सबको पता है, देखा है, कांग्रेस को भी पता है। और कांग्रेस के लोग अब सजग हो गए हैं, चूँकि 2013-14 में जो चुनाव, Delhi चुनाव, विधानसभा चुनाव में जो धोखा किया था Kejriwal ने, तो अब कांग्रेस सफल है, सजग है और ये देख रही है कि इनके साथ जैसे ही हम हाथ मिलाएंगे तो ये कभी भी हमारी पीठ में छुरी मार सकते हैं, जैसा कि इन्होंने किया।
2024 के लोकसभा चुनावों को लेकर कल विपक्षी पार्टियां बिहार में एकजुट होने जा रही हैं, पर उससे पहले सियासी गलियारों की तरफ से ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि Delhi सरकार जिस अध्यादेश को लेकर विपक्ष का समर्थन चाहती है उस पर कांग्रेस की तरफ से अभी तक समर्थन नहीं मिला है और कल भी अगर कांग्रेस ने समर्थन नहीं दिया तो आम आदमी पार्टी जो है वो वॉकआउट कर सकती है इस मीटिंग से। तो क्या अध्यादेश की वजह से विपक्ष में बड़ी फूट नजर आएगी कल?
विपक्ष में तो वैसे ही पहले बहुत बड़ी फूट है और चूंकि अरविंद Kejriwal इतने धूर्त राजनीतिज्ञ हैं कि वो हर बार अपने फेल्योर का ठीकरा दूसरों पर फोड़ना चाहते हैं, इसलिए इन्होंने ये विषय उठाया है। अध्यादेश जिस पर ये बात कर रहे हैं वो केंद्र सरकार का अध्यादेश है और कांग्रेस उसका कैसे विरोध कर सकती है, क्योंकि कांग्रेस पहले से ये स्टैंड लेकर चलती रही है कि Delhi को स्टेटहुड नहीं देंगे। तो इस तरह से अब कांग्रेस के सामने ये विषय रखना और उसमें एक यूनिटी मंगाना या पार्लियामेंट में खड़ा करना कांग्रेस को अपने साथ, तो ये Kejriwal साहब बहुत कैलकुलेटेड तरीके से, बहुत धूर्ततापूर्वक अपनी बात को सामने ला रहे हैं, जिसमें जिस चक्कर में कांग्रेस भी फंस जाएगी। और कांग्रेस के लोग अब सजग हो गए हैं, चूँकि 2013-14 में जो चुनाव, Delhi चुनाव, विधानसभा चुनाव में जो धोखा किया था Kejriwal ने, तो अब कांग्रेस सफल है, सजग है और ये देख रही है कि इनके साथ जैसे ही हम हाथ मिलाएंगे तो ये कभी भी हमारी पीठ में छुरी मार सकते हैं, जैसा कि इन्होंने किया। और इसलिए मुझे नहीं लगता कि इस बात पर कोई एकता बनेगी भी, और वैसे भी कोई एकता है नहीं, और अगर एकता हो भी जाए तो कहीं कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि ये सब जो जितनी भी पार्टीज इकट्ठी हो रही है सबके बारे में जनता जान चुकी है, समझ चुकी है कि ये केंद्र सरकार ये चला नहीं सकते, केंद्र में इनको कोई सत्ता देने की गलती करेगा नहीं, इसलिए इनके ऐसी उठापटक से, ऐसी राजनीतिक जो मीटिंग तथाकथित रूप से बुला रहे हैं, इन चीज़ों का कोई फ़र्क नहीं पड़ता और कहीं कोई इसका असर केंद्र की राजनीति पे मुझे पड़ता तो दिखाई नहीं दे रहा।
सर, पर इसी अध्यादेश को लेकर आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने आज कहा है कि अगर इस अध्यादेश पर पार्टियों ने यानी कि विपक्षी पार्टियों ने समर्थन नहीं किया तो ये बहुत ज़्यादा बुरा होगा, क्योंकि ये सवाल 2 करोड़ जनता का है। जो सरकार जो है वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला 8 दिनों में बदल सकती है, वो दो में अगर फिर एक बार रिपीट करेगी तो संविधान ही बदल देगी।
ये तो कोरी बकवास कर रहे हैं, कोई सुप्रीम कोर्ट का कोई फैसला केंद्र सरकार ने नहीं बदला है। संजय सिंह जी को अपनी चाहिए कि जाकर इतिहास पढ़ें जो केंद्र सरकार करती है। शाहबानो के केस में राजीव गांधी ने क्या किया था वो जरा जाकर देखें, समझें। शाहबानो के केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि मुस्लिम महिला को गुजारा भत्ता देना पड़ेगा, तो राजीव गांधी के चमचों ने जो उस वक्त अपीजमेंट की पॉलिसी की, उन, उनको कन्विंस कराया कि एक आप ऑर्डिनेंस लाइए और एक्ट बनाइए कि ऐसा ये ज़रूरी नहीं है, और उन्होंने स्पेशल एक्ट इसके लिए बनाया, लेजिस्लेट हुआ और वो कानून उल्टा हो गया, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था उसके बिल्कुल विपरीत हो गया। अभी देखा जाए तो आप जो अभी आप सरकार को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने जो अभी फैसला दिया है हाल फिलहाल में, उस फैसले में सिर्फ केंद्र सरकार ने ये फेरबदल की है कि यूटी में जो IAS, IPS, all India services के लोग हैं उनका ट्रांसफ़र और पोस्टिंग केंद्र सरकार ही करेगी, तो इसमें कहीं कोई गलती नहीं है, लॉजिकल बात है और Delhi के विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो संजय सिंह के का जो ठेका है दो करोड़ लोगों का, वो अपने पास रखें, वो ज़रा अपना जाकर इतिहास पढ़ लें, ज़रा सा राजनीतिक इतिहास की जानकारी ले लें और कोरी बकवास करने की बजाय जो Delhi की जनता ने उनको जो जिताया है आप पार्टी को, और जो विषय हैं, जो डेवलपमेंट Delhi का है, रोड बनवाएं, पानी का भराव शुरू हो गया है उसको ख़त्म कराएं, सबसे पहले कूड़े के ढेर हटवाएं, जिसका धोखा देकर इन्होंने Delhi की जनता से वोट लिए हैं और चुनाव जीतकर ये सरकार बनाकर बैठे हैं और अब ये केंद्र सरकार की बातें कर रहे हैं। Delhi तो आपसे संभली नहीं, केंद्र सरकार की बातें कर रहे हैं, तो ये कोरी बकवास ये बंद करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
असर पर अध्यादेश को लेकर शुरुआत से ही आम आदमी पार्टी की तरफ से बयानबाजी की जा रही है। कभी कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को टाल दिया गया है, तो कभी ये तक कहा जाता है कि लोकतंत्र की हत्या कर रहे हैं Modi जी, ये जो अध्यादेश लाया गया है। पर इस बात पे सवाल नहीं उठाया जा रहा कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऑर्डर पास किया गया था, रातों रात तबादले कर दिए गए थे Delhi सरकार की तरफ से।
हाँ, ये इन्होंने किया है। इसके साथ साथ एक बात और भी है कि इनके एक मंत्री हैं, उन मंत्री ने जो ऑफिसर्स हैं उनको बुलाकर, उनकी मीटिंग बुलाकर, उनको चैम्बर में बुलाकर धमकाया और उसकी शिकायत उन ऑफिसर्स ने जाकर डीओपीटी में की, केंद्र सरकार को की, तब जाकर यह अध्यादेश लाने की ज़रूरत पड़ी। तो इसके अध्यादेश के कारक भी तो यही हैं। आप देखिए, हमारा संघीय ढांचा है जिसमें ऑल India सर्विसेज हर स्टेट में जो भी आईएएस, आईपीएस या ऑल India सर्विसेज का जो भी स्टाफ पोस्ट होता है वो केंद्र के अधीन रहता है और केंद्र ही उसका ट्रांसफ़र पोस्टिंग करने का अधिकार रखती है। राज्यों को ये अधिकार, जहां पूर्ण राज्य हैं वहां उन राज्य सरकार को उनकी पोस्टिंग का अधिकार दे दिया जाता है, बाकी उनका जो कैडर कंट्रोलिंग अथॉरिटी है वो केंद्र सरकार ही रहती है। तो इसमें अध्यादेश में कोई बहुत ज़्यादा गड़बड़ी की नहीं गई है, ऐसा कुछ जो ये कहने की बात जो कह रहे हैं ऐसा कुछ हुआ नहीं है। ये कोरी बकवास कर रहे हैं। चूँकि Delhi पूर्ण रूप से राज्य नहीं है और यहाँ पर Delhi में बहुत सारे केंद्र सरकार के एस्टैब्लिशमेंट है, जो राष्ट्रीय राजधानी हमारी Delhi है, हमारा पार्लियामेंट है, हमारा सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ पर बहुत सारे जो अखिल भारतीय स्तर के जो बहुत सारे बॉडीज़ हैं वो यहाँ पर हैं। तो ये Kejriwal साहब के हाथ में अगर ये सुपुर्द कर दिया जाएगा तो वहाँ की सफाई होनी बंद हो जाएगी, वहाँ की रोडें टूट जाएंगी। तो उन एडमिनिस्ट्रेटर्स को अपने हाथ में रखने के लिए केंद्र सरकार Delhi को बर्बाद होने से बचाने के लिए अगर केंद्र सरकार ने ऐसा किया है तो इसमें कहीं कोई गड़बड़ी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट है वो अलग फैक्ट्स में है, वो अलग इश्यूज़ पर है। उसको अगर कोई गौर से पढ़ेगा तो पाएगा कि जो अध्यादेश केंद्र सरकार ने निकाला है उसका उस जजमेंट से कहीं कोई रिलेशन नहीं है। जो इन्होंने जाकर उस जजमेंट के बाद जो इन्होंने ऑल India सर्विसेज के लोगों को जो डराना धमकाना शुरू किया, उसको बचाने के लिए अध्यादेश निकाला गया है। और ये सीधा सीधी अध्यादेश निकालने का मतलब है कि आप सरकार, आपके लोगों से, आपके बेजुबान जो जो बदजुबान मंत्री हैं उनसे ऑफिसर्स की इज्जत बचाने के लिए, ऑफिसर्स को धमकाया न जाए, उनसे एक्सटॉर्शन न किया जाए, इसको बचाने के लिए अध्यादेश किया गया है। तो ये एक तरह से हमारे सिस्टम के लिए, हमारे संघीय सिस्टम के लिए बहुत ही ज़रूरी था और इसको केंद्र सरकार ने किया है, आनन फानन में किया है, तुरंत किया है। तो उस तरह से उनके इंटरेस्ट को बचाया गया है। और एक तरह से देखा जाए तो Delhi सरकार का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको उन्होंने कंट्रोल किया है। केंद्र सरकार नहीं चाहती कि Delhi सरकार का एडमिनिस्ट्रेशन ऐसे लोगों के हाथ में चला जाए जहां इनके आप पार्टी के लोग आकर ऑफिसर्स के कंधे पे बैठ जाएं, उनसे अपने डिक्टेट्स कराएं, उनको धमकाना शुरू करें। तो इस तरह से ये अध्यादेश बिल्कुल जस्टिफाइड है। और अगर ये अध्यादेश नहीं लाया जाता तो हो सकता था कि ये Delhi में अराजकता फैला देते। इन्होंने पहले भी इनके मंत्री ने एक आईएएस ऑफिसर को भी मारा था, पीटा था, पुलिस की कार्रवाई हुई थी। तो ये कैसे लोग हैं जो किस तरह से पॉलिटिकल लीडरशिप को लेकर किस तरह से एग्जीक्यूटिव के साथ मिसबिहेव कर रहे हैं, ये गौर करने की बात है। और अगर केंद्र सरकार इस अध्यादेश को नहीं लाती तो ये बहुत सारी अराजकता फैल सकती थी। इसलिए इस अध्यादेश का लाना ज़रूरी है। और ये जो विलाप कर रहे हैं आपके नेता लोग या Kejriwal साहब या संजय सिंह साहब, तो ये जनता को सिर्फ और सिर्फ मिसलीड कर रहे हैं, लोगों की आंखों में फिर से धूल झोंक रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। इसलिए इन चीज़ों पे जनता को कोई ध्यान नहीं देना चाहिए।
सर, पर इसी अध्यादेश पर समर्थन के लिए आम आदमी पार्टी जिस तरीके से विपक्ष पर दबाव बनाने के लिए बात सामने आ रही है कि कल वॉकआउट कर सकती हैं, तो क्या वॉकआउट करने की खबर पहले इसीलिए लाई गई है क्योंकि अभी मानसून सत्र होने में कुछ ही दिनों का समय रह गया है कि मानसून सत्र के दौरान राज्यसभा में समर्थन लिया जा सके इन पार्टियों का, तो इन तमाम पैतरों का कुछ असर दिखेगा मानसून के सत्र में?
बिल्कुल नहीं दिखेगा। चूँकि आम आदमी पार्टी Delhi में जिस तरह से सरकार चला रही है, भारत की, पूरे भारत की जनता उसको देख रही है, समझ रही है और जानती है कि ये पार्टी अगर आ गई तो हमारे प्रदेश को बर्बाद कर देगी। इसलिए इनका कोई भी केंद्र की राजनीति में कहीं कोई दखल नहीं दिखेगा, कुछ भी नहीं होगा। और ये जो प्रेशर बना रहे हैं कि दूसरे विपक्षी इनके इस अध्यादेश के अगेंस्ट वोटिंग में इनके सामने आए, तो ऐसा नहीं होने वाला। जो भी पार्टी हैं वो सब जानती हैं, अपनी लिमिटेशन भी जानती है, इनकी धूर्तता भी जानती हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि वो पार्टी जिनसे यूज़ होकर इनके हाथ में खिलौना बनकर रह जाए। इसलिए मुझे नहीं लगता कि इनके इस जो Kejriwal साहब जो ये खेल खेलना चाह रहे हैं, इस खेल का कहीं कोई रिजल्ट निकलता मुझे तो दिखाई नहीं दे रहा।
क्या लग रहा है सर, कल विपक्षी एकता की बैठक होने वाली है बिहार में?
विपक्षी एकता बनेगी नहीं, पहली बात हो ही नहीं सकती। सब विरोधाभासी लोग उसमें आपस में बैठे हैं और मतलब की यारी करना चाह रहे हैं, जो कि होगा नहीं। Kejriwal ने कांग्रेस के साथ पहले 2013-14 में क्या किया था सबको ध्यान है, हमको आपको सबको पता है, देखा है, कांग्रेस को भी पता है। और विपक्ष की जो भी पार्टीज़ हैं वो कोई इनके साथ मिलकर या कोई भी आपस में किसी का कोई ताला तालमेल होगा नहीं, और अगर हो भी जाता है तो उसे केंद्र सरकार, केंद्र की राजनीति में कहीं कोई फ़र्क पड़ता हुआ मुझे तो नहीं दिखाई देता।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।